नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज May Day है, यानी कि अंतरराष्ट्रीय श्रमिक दिवस, जिसको Labour Day कहा जाता है। आजकल तो स्कूल बंद है, लेकिन इस दिन बच्चों को कहा जाता है कि देखिए आज आप श्रमिकों का सम्मान कीजिए। बाकी दिन करने की जरूरत नहीं है, तीन सौ चौंसठ दिन करने की जरूरत नहीं है, एक दिन जरूर कीजिए पहली मई को। ज़्यादातर हमारे देश के श्रमिक जो हैं उनको ऐसा कोई आइडिया ही नहीं है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस भी कुछ होता है, क्योंकि एक दिन सम्मान करने से कोई फायदा नहीं है जब ज़्यादातर लोगों को खाने का या रहने के लायक पैसे नहीं मिलते हैं जो श्रमिक हैं हमारे देश में। तो आज के इस एपिसोड में इसी का हिसाब लगाएंगे। सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि हमारे देश में काम करने वाले लोग कितने हैं, कितने लोगों के पास काम है। लगभग 40 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनके पास काम है। उनमें से बहुत सारे ऐसे होंगे जो बिजनेस करते हैं या स्वरोजगार करते हैं। तो कितने ऐसे लोग हैं जो नॉन सेल्फ एम्प्लॉयड श्रमिक है, यानी जो किसी और के लिए काम करते हैं। लगभग साढ़े इक्कीस करोड़ ऐसे लोग हैं, ऐसे श्रमिक हैं। उनमें से कितनों के पास रेगुलर दिहाड़ी या वेतन होगा, जिनको रेगुलर वेजेस मिलते हैं या सैलरी, सिर्फ सात करोड़। तेरह करोड़ ऐसे हैं जो दिहाड़ी पे काम करते हैं, कैजुअल लेबर के तौर पर काम करते हैं, उनको रेगुलर कोई भी आय उनका नहीं होता है। साथ में डेढ़ करोड़ ऐसे लोग हैं जिनका नौकरी नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट पर उनको रखा जाता है। ये नहीं कि लिया गया तो लगातार चलता रहेगा काम, उनको कॉन्ट्रैक्ट पे रखा जाता है, कभी एक महीने, कभी एक साल, कभी तीन साल, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट पर। वैसे डेढ़ करोड़ है। अब हम देखते हैं ये जो श्रमिक है, साढ़े इक्कीस करोड़ श्रमिक है जो दूसरों के लिए काम करते हैं, उनका सैलरी कितना है, उनकी आय कितनी होगी औसतन। अब देखिए आप, आ, मैंने 2015-16 का जो सरकारी डेटा है उसको लिया है और उसी को बढ़ाकर मैं लेकर आया हूं आज के रेट पर, क्योंकि हमारे पास डेटा है पाँच हज़ार रुपये तक कितनी सैलरी मिलती है ऐसे लोगों को। तो मैंने वो 2015-16 का 5000 था, तो आज के डेट पे आप सोच लीजिए ये 5800 के आसपास होगा। पैंतालीस प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत जो कामगार हैं, जो श्रमिक हैं, जैसे मैंने कहा साढ़े इक्कीस करोड़ श्रमिक हैं, इनमें से 45% ऐसे हैं जिनको 5800 रुपये महीने से कम मिलता है, जो कि 2015-16 में 5000 था।
अब आप देखिए 5800 से लगभग 8700 तक का जो सेल आय का रेंज है उसमें 23 प्रतिशत है। 2015-16 में यही था 5000 से 7500। तो मैं फिर से आपको बता दूं, वही डेटा मेरे पास है, उसको मैंने आज के डेट में बदल दिया है। 23 प्रतिशत ऐसे हैं। 8700 से 11600 के रेंज में, ये 2015-16 का डेटा है फिर से, और उसको 7501 से 10000 था, उसको मैंने आज के पैसे में इन्फ्लेशन जोड़कर यानी कि मुद्रास्फीति जोड़कर उसको ऐड किया है, ऐसे 15 प्रतिशत है। तो आप देख लीजिए और 15 प्रतिशत ऐसे कामगार हैं, श्रमिक हैं जो 11,600 से 23,200 के आसपास मासिक आय है उनकी। तेईस हजार दो सौ रुपये आज के आज के दामों में, जो कि 2015-16 में 20,000 था, ऐसे इससे कम आय करने वाले 94% यानी कि 94% हमारे देश के श्रमिक जो दूसरों के लिए काम करते हैं, आज के डेट पे वो तेईस हज़ार दो सौ रुपये मासिक से कम आय उनकी है। और मैंने आपको बताया कि ज़्यादातर ये जो 94% आप देख रहे हैं उनमें से लगभग उन्यासी प्रतिशत ऐसे हैं जिनकी आय ग्यारह हज़ार छह सौ से कम है, मतलब तेईस हज़ार से भी आधा, ग्यारह हज़ार छह सौ से कम लेंगे आप तो वो लगभग 79 टू 80 प्रतिशत ऐसे होंगे। अब आप कहेंगे भैया आप अब किसी और से के लिए नौकरी करेंगे तो आपको पैसे ज़्यादा कैसे मिलेंगे? पैसे तो बिजनेस वाले लोगों को होता है जो सेल्फ एम्प्लॉयड है या स्वरोजगार करते हैं। मोदी जी भी कहते हैं कि स्वरोजगार कीजिए, पिछले 30 साल से हम सुन रहे हैं कि स्वरोजगार अच्छा है, किसी और के लिए नौकरी करना अच्छा नहीं है, तो ऐसे लोगों की आय तो ज़्यादा होती होगी। खैर हम देखते हैं, मैंने कहा कि 23,200 से कम आज के डेट पर चौरानवे प्रतिशत ऐसे लोग हैं जो दूसरों के लिए श्रम करते हैं, यानी कि श्रमिक जो स्वरोजगार करते हैं, किसी के लिए नहीं काम करते हैं, वो तो ज़्यादा अमीर होंगे। कितने हैं जो दो तेईस हज़ार दो सौ से कम कमाते हैं? ऐसे जब आप स्वरोजगार वाले लेंगे तो वो बन जाते छियानवे प्रतिशत, यानी कि छियानवे प्रतिशत लोग जो स्वरोजगार करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, उनको तेईस हजार दो सौ से कम मिलता है। अब आप समझ रहे हैं ना कि स्वरोजगार से कोई फायदा नहीं होता है लोगों को, इसीलिए वो नौकरी ढूंढने जाते हैं। बहुत सारे ऐसे सर्वे भी है, सीएसडीएस का भी सर्वे है कि पिछले पांच सालों में ऐसा हुआ है कि यंग लोग अब सरकारी नौकरी ढूंढते हैं या नौकरी ढूंढते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड नहीं होना चाहते हैं। इसका मतलब है कि हमारे देश में श्रमिकों को कितना कम पैसा मिलता है आप देख रहे हैं। और इसका एक बड़ा कारण यह है कि श्रमिक आते कहाँ से हैं? ज़्यादातर जो श्रमिक आते हैं वो गांव से आते हैं, माइग्रेंट लेबरर होते हैं।
कुछ यहाँ पर भी झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं। ऐसे लोग काम तभी करने आते हैं जब उनको पैसे गांव में नहीं मिलता है। अब आप देखिए कि गांव में तीस प्रतिशत तीस प्रतिशत जो परिवार हैं उनकी आय, मासिक आय चार हजार रुपये से कम है। तीस प्रतिशत तीस प्रतिशत मासिक आय चार हजार रुपये से कम है। तीस प्रतिशत ऐसे लोग हैं जिनका हर महीने जो खर्चा होता है उससे कम उनकी आय है। तो इतना कम अगर मासिक आय है और इतना कम अगर वो खर्च करते हैं तो आप सोच लीजिए कि थोड़ा बहुत पैसा भी मिल जाए तो वो काम करने आ जाएंगे। इसीलिए लोग किसी भी तरीके से कुछ भी मिल जाए काम ले लेते। आप देखिए एक चीज कि हमारे देश में जो लोग रेगुलर यानी वेज या सैलरीड लोग हैं, जिनको रेगुलर मजदूरी या वेतन मिलता है, जो रेगुलर काम करते हैं, उनमें भी छियासठ प्रतिशत जो शहरी कामगार हैं उनके पास कोई रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है। कोई भी रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट उनके पास नहीं है। अगर उनको निकाल दिया जाएगा या उनको पैसा नहीं दिया जाएगा, वो किसी कोर्ट में जाकर ये पैसा नहीं ला पाएंगे क्योंकि वो दिखा नहीं सकते कि उन्होंने काम किया। अब हम देखते हैं contract, contract worker. Contract worker का मतलब ही होता है कि कॉन्ट्रैक्ट होगा। अब आप देखिए कि इनमें भी शहरी कॉन्ट्रैक्ट वर्कर के पास सत्तर प्रतिशत के पास रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, यानी कि सिर्फ तीस प्रतिशत कॉन्ट्रैक्ट वर्कर है जिनके पास सच में कॉन्ट्रैक्ट है। तो आप देख लीजिए कि ऐसे में क्या फायदा, किसको फायदा है? फायदा सिर्फ पूंजीपति को है, जो कम पैसे देकर, कम मजदूरी देकर लोगों से काम करके ज़्यादा दामों में चीज़ें बेच सकते हैं और उनको फायदा होगा। ये सब आपको पता ही होगा या आपने सुना भी होगा, लेकिन ये जो नंबर है ये शायद आपको नहीं पता होगा। आपको लगता होगा कि हाँ ज़्यादातर जो मजदूर है वो गरीब है। हाँ, बहुत लोग कहते हैं कि अरे हमारे देश में मजदूर बहुत ताकतवर हैं, इतना सारा यूनियन है, काम नहीं करते हैं, इसलिए लेबर लॉ लाने की ज़रूरत है, लेबर लॉ बदलने की ज़रूरत है, कॉन्ट्रैक्ट पे लोगों को लाने की ज़रूरत है। आप समझ रहे हैं ना कि ये सब आपको झांसा देने के लिए है। लोगों के पास पैसे नहीं हैं, श्रमिकों को वेतन नहीं मिलता है ठीक से, और ज़्यादातर के पास कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं है। ये आप याद रखिएगा। यही है आज का इकोनॉमी का हिसाब किताब।